हेलो नमस्कार दोस्तों तो आप देख रहे हैं जीव भनी उस्त वक्त हो गया है दिन बर की बड़ी खबर को जानने का तो उसे पहले यदि आप हमारे चानल पारने है तो चानल को सब्सक्राइब करणें ताकि इसी तरह की देश दोने कि आप सारी खबरों से रासके तो चलिए जानते हैं आज दिन बर की बड़ी खबरें अखिलेश यादों नहीं लड़ेंगे 2022 UP विधानसवा चुनाओ कहा RLD के साथ गटबंदन फाइनल जिहां समाजवादी पार्टी के दक्ष अखिलेश यादों ने कहा कि वह 2022 का उत्तरप्रदेश विधानसवा चुनाओ नहीं लड़ेंगे और RLD के साथ उनकी पार्टी का गटबंदन फाइनल है चुनाओ में सिवपाल सिंग यादो की प्रगतिशिल समाजवादी पार्टी के साथ आने की संभावना पर उन्होंने कहा कि मुझे कोई समस्या नहीं है उन्हें और उनके लोगों को उचित सम्मान दिया जाएगा यूपी चुनाओ से पहले कॉंग्रिस ने महिलाओं के लिए मुफ्त बस यात्रा वा सिलेंडर देने का किया वादा जिहां कॉंग्रिस मासचेव प्रियंका गांधी वाडरा ने यूपी विधान सबा चुनाओ 2022 को लेकर महिलाओं के लिए अलग घोशना पत्र जारी करते हुए उन्हें प्रदेश की सरकारी बसों में मुफ्त सफर करने का वादा किया है बकॉल प्रियंका गांधी सालाना तीन सिलेंडर मुफ्त दिये जाएंगे इसे पहले उन्होंने बारावी पास चात्राओं के लिए स्मार्टफोन वा ग्रेजुएट चात्राओं को स्कूटर देने का वादा किया था मुख्यमंत्री योगी अधितनाथ ने कहा जिन्ना से पटेल की तुलना सर्मनाग माफी मांगे अखिलेश यादो जिहां यूपी के मुख्यमंत्री योगी अधितनाथ ने सपा के राष्टिय धक्ष अखिलेश यादो की मुहम्मद अली जिन्ना की तुलना महत्मागांदी जवाहरलाल नहरू और सरदार पटेल से करने की अलोचना की है उन्होंने कहा कि अखिलेश को अपनी टिपणी के लिए माफी माँगनी चाहिए जिसमें उन्होंने जिन्ना को भारत की अजादी के लिए लड़ने वाले के रूप में बताया था राकेश टिकेट ने कहा सरकार के पास 26 नौमबर तक का समय उसके बाद आंदोलन को और करेंगे मजबूत जिहां BKU नेता राकेश टिकेट ने कहा कि केंदर सरकार के पास 26 नौमबर तक का समय है 27 नवबर से किसान गाउं से ट्रेक्टरों से दिल्ली के चारों तरफ बॉर्डर पर पहुचेंगे उन्होंने कहा कि पक्की किलेबंदी के साथ आंदोलन को और मजबूत करेंगे और आंदोलन स्थल पर तंबूओं को भी मजबूत करेंगे टिकेत इससे पहले सरकारी दफ्तरों को गल्ला मंडी बनाने की चेतावनी दे चुके हैं औस्टेलिया ने भारत बायोटेक के को वैक्सीन को दी मान्यता जिहां भारत के स्वदेशी COVID-19 वैक्सीन कारिकरम को बढ़ावा देने के लिए औस्टेलिया ने भारत बायोटेक के वैक्सीन को मान्यता दी है को वैक्सीन को ऑस्टेलिया की हरिजंटी ऐसे समय में मिली है जब WHO ने को वैक्सीन के लिए बहु प्रतिक्षित आपातकालिन उप्योग सुची पर निर्डन लेने के लिए अतिरिक्त डेटा की मांग की है केंद्र की ओर से मुफ्त में दिये जा रहे इसरम कार्ड के लिए महिला को देने पड़े 100 रुपे जिहां केंद्रिय सरम और रोजगार रज्यमंत्री रामेश्वर तेली को एक महिला लभार्थी द्वारा सुचित किया गया था कि उन्हें इसरम पोर्टल पर पंजीकरण के बाद इसरम कार्ड प्राप्त करने के लिए 100 रुपे का भुगदान करना होगा ये घटना सनिवार को हुई जब पटना में लभार्थियों के एक समुह को रामेश्वर तेली द्वारा एक स्रम कार्ड वित्रित किये जा रहे थे अगर दस्तावेज सही है तो समीर वानखेडे के अधिकारों की रक्षा सुनुश्चित करेंगे जिहां NCB की मुंबई इकाई के जोनल डिरेक्टर समीर वानखेडे ने नई दिल्ली में रास्तिय अनुसुचित जाती आयोग के अध्यक्ष विजय सामपला से मुलकात की NCSC के अध्यक्ष ने कहा कि अगर समीर वानखेडे से सम्मन्दित दस्तावेज करम में पाई जाते हैं तो आयोग यह सुनिशित करेगा कि उनके अधिकारों को बरकरार रखा जाए दिल्ली सरकार ने कहा बिना PUC सर्टिफिकेट वाहन चलाना पड़ेगा महंगा होगी 6 महीने की कैद जिहां दिल्ली परिवाहन विभाग ने एक सारोजनिक नोटिस जारी करके वाहन चालकों को वाहन चलाते समय एक वैध परदूशन नियंतरन प्रमाण पत्र साथ रखने को कहा है बढ़ते वायो प्रदूर्शन के चलते सरकार ने ये अनिवारे कर दिया है प्रमाणपत्र प्रस्तूत न करने पर 6 महीने की कैद या 10,000 रुपए का जुन्माना या फिर दोनों हो सकते हैं कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट सेक्षन में जरूर बताएं बेल आइकोन को दबाएं और हमारे एलड और लेटिस्ट वीडियो देखने के लिए दो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए आपका शुक्त रिया